मतलब हमारे देश में भैंचोद ऐसी ऐसी फिल्में बनती हैं ना, और फिल्मों के नाम पे, वीएफएक्स के नाम पे कुछ भी बकवास चल रही है आज की डेट में। लेकिन जब कोई बंदा कम बजट के अंदर कोई अच्छी चीज बना दे उसको कोई कदर नहीं करता। मैंने अभी अभी एक फिल्म देखी, आज एक मूवी देख के आया हूं, kangana ranaut की मूवी आई है नई नई, मूवी का नाम है tejas। एंड लिटरली शॉक्ड कि किस सब्जेक्ट पे ये फिल्म बना रहे हैं और क्या कमाल मूवी बनाई है भाई। और मतलब इस तरीके के सब्जेक्ट्स अगर लिटरली रेज नहीं करेगी फिल्म इंडस्ट्री या इंडस्ट्री में से कोई भी लोग जो जाने माने हैं, तो मेरे ख्याल से लोगों तक किसी तरह का मोटिवेशन पहुंचना बहुत ज़्यादा मुश्किल है आज के टाइम में, जबकि डेट में डिप्रेशन रेट आज की डेट में हाई कर रहा है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जब मैंने ये मूवी देखी, देखो टेक्निकली अगर हम इस मूवी में जाएंगे तो हज़ारों फ्लॉज निकल के आएंगे, लेकिन पेट्रियाटिकली ये मूवी बहुत स्ट्रांग है। इसके अंदर एक स्टोरी दिखाई जाती है जिसके अंदर एक लड़की की बैक स्टोरी है, कोई स्टोरी रिवील नहीं करना चाहता मैं तुम्हें, जिसके बाद वो लड़की के अंदर एक अलग ही आग देखने को मिलती है। और आज की डेट में आ, हम मतलब लिटरली जहां पे वुमेन एम्पावरमेंट का जितनी जोर से डंका बज रहा है, वहां पे ये मूवी हेड स्ट्रांग खड़ी होती है बाकी फिल्मों के अगेंस्ट, जो कि सिर्फ फिक्शन परोस रहे हैं, आलतू फालतू की चुम्मा चाटी ये वो सब परोसा जा रहा है। ये फिल्म उन चीज़ों से बिल्कुल परे है। ये एक फैमिली फिल्म है, कोई भी बंदा अपनी फैमिली के साथ जाके ये फिल्म तसल्ली से आराम से देख सकता है। स्टोरी थोड़ी सी मतलब क्लीशे लगती है क्योंकि एक रेगुलर सी स्टोरी है, एक पैट्रियोटिक देशभक्त की स्टोरी है कि भाई उसने टेररिस्ट का खात्मा करना है, वो एक हीरो है। मतलब स्टार्ट भी मूवी अगर देखा जाए तो उसी एजेंडा को प्रूव करने के लिए की जाती है कि एक कोवर्ट मिशन करती है tejas गिल, जो कि आ, मतलब कोवर्ट मिशन को इसलिए किया जाता है कि लोगों के माइंड में सेट कर दिया जाए कि हाँ this type of the movie is going to be. हाँ, रही बात यह कि kangana ranaut ने अपना बदला ऋतिक रोशन से फाइनली ले लिया, क्योंकि ऋतिक रोशन की एक फिल्म आ रही है 26 जनवरी को, मूवी का नाम है फाइटर। फाइटर मूवी को कहा जा रहा था कि ये इंडिया की पहली एयर एक्शन फिल्म होने वाली है। चाहे इस फिल्म के अंदर आपको 20% या कह लो आखिरी एंड वाले हाफ में जाके आपको एक आ, थोड़ा सा वो मिलता है कि हाँ एयर एक्शन मूवी के नाम पे, लेकिन एयर एक्शन फिल्म तो भाई बना गए ये, लेकिन क्लोजअप्स बहुत ज़्यादा थे, एयर एक्शन इतना ज़्यादा मुझे नहीं लगा उसमें, टू बी वेरी ऑनेस्ट। लेकिन अगर इस मूवी के सेंटिमेंट्स की बात करो तो बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटली स्ट्रॉन्ग फिल्म है और ऑनेस्टली ये मूवी एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट प्रूव कर सकती है किसी ना किसी तरीके। लेकिन अगर आप मुझे कहोगे एज अ व्यूअर मैं ये फिल्म देखने जाऊंगा या नहीं जाऊंगा, मैं इस फिल्म में अपने पैसे होल्ड करना चाहूँगा, मैं शायद ना जाऊं, क्योंकि आगे सैम बहादुर भी एक मूवी आ रही है जो कि एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक पे है एंड ऑनेस्टली मैं डबल पैसे नहीं खर्चना चाहूँगा। सैम बहादुर हालांकि थोड़ी दूर है, एक मूवी रिलीज़ हुई है ट्वेल्थ फेल, जो कि इसके पैरेलल रिलीज़ की गई है, एक दिन पहले रिलीज़ की गई है, उसकी स्टोरी लाइन इससे बहुत बेटर लगी मुझे। अगर मैं बात करूं इस मूवी की, इस मूवी के केस में मैं सिर्फ यही बोलना चाहता हूं कि देखो पहले तो गानों की बात कर लेते हैं कि गाने जहाँ जहाँ पे चाहिए वहाँ वहाँ पे हैं, ठीक है। लेकिन सही बात बताऊँ, रोमांस वाला एंगल नहीं चाहिए था, रिक्वायर्ड नहीं था, ठीक है। वो दिखा दिया, एक बैक स्टोरी दिखानी थी, वो हमने दिखाना था, वो हमने दिखाया। लेकिन ऑनेस्टली मैं कहूँगा ये मूवी के अंदर फर्स्ट हाफ को थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेच कर दिया गया है। देन सेकेंड हाफ मूवी एक घंटा अट्ठावन मिनट या एक घंटा पचपन मिनट की मूवी है, तो ये दो घंटे के करीब की मूवी मान के चलो, मोटा मोटा अगर हम इंटरवल टाइम भी पकड़ लें या सारा कुछ पकड़ लें तो पूरे रन टाइम के अंदर आप बोर तो नहीं होते। हाँ ठीक है, चल रहा है, कुछ कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी मुझे नहीं देखने को मिला। हाँ हम कह सकते हैं कि ये मूवी एक अच्छी फिल्म बन के साबित हो सकती है, जिसके अंदर kangana ranaut की one of the finest film मैं बोलूँगा ये। हालांकि पिछले टाइम में उन्होंने काफ़ी फिल्में करी हैं, जैसे मणिकर्णिका के अंदर उनकी एक दो चीज़ें हम पकड़ लेते थे कि जहाँ पे घोड़े पे भागने वाला सीन है वो पता चल रहा है नकली घोड़ा है, लेकिन यहाँ पे हमें साफ पता चल रहा था कि वीएफएक्स है। अब हम ऑनेस्टली बताऊँ, इस फिल्म के बजट के हिसाब से अगर मैं वीएफएक्स इग्नोर भी कर दूँ तो ये फिल्म मैं अगर मे, मेरा पर्सनल पर्सपेक्टिव हो तो इस फिल्म को मैं देखना ज़रूर चाहूँगा। बट हाँ, अगर मैं एक मिडिल क्लास बंदा हूँ, मुझे पैसे खर्च के फिल्म देखने जाना है, एंटरटेनमेंट क्वोशेंट के लिए मूवी देखने जाना है, तो शायद मैं वो पैसे होल्ड करूँगा, लेकिन मैं वो पैसे खर्चूंगा ओटीटी सब्सक्रिप्शन लेने में, जहाँ पे ये मूवी दो चार हफ्ते में, दो तीन हफ्ते में आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि आ रही है जी फाइव पे या अदर मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे जहाँ पे इसने आना है। तो जब ये मूवी रिलीज़ होगी आप वहाँ पे भी देख सकते हो। और रही बात मूवी को ओवरऑल रेट करने की, बैकग्राउंड स्कोर को मैं पूरा पूरा आधा स्टार या एक स्टार पूरा भी दे दूं तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि बैकग्राउंड स्कोर बहुत कमाल का है इस मूवी के अंदर। Sound, even dialogue delivery by Kangana Ranaut is next level. Kangana Ranaut की एक्टिंग बहुत कमाल है, बहुत सुपर्ब एक्ट्रेस है। I don't doubt to say this के she is the finest actor we have in the female, female gender. Basically हमारे इंडस्ट्री के अंदर कोई भी एक्ट्रेस से बेटर एक्टर kangana ranaut है, ये तो कोई डाउट नहीं है मुझे। Literally she has done her part to the next level. Uri जिस तरीके की फिल्म थी, इन्हीं मेकर्स की मूवी थी वो, वो एक बहुत ही ज़्यादा प्रॉमिसिंग सब्जेक्ट पे थी और बहुत ही ज़्यादा प्रॉमिसिंग फिल्म लगी मुझे इंस्टेड ऑफ दिस। अगर आप tejas और उरी का कंपैरिजन करते हो तो कोई कंपैरिजन नहीं है, बिकॉज tejas एक कंप्लीटली डिफरेंट पर्सपेक्टिव कोट करेगी। लेकिन आप ये मूवी देखना ज़रूर, लेकिन मैं चाहूँगा कि अगर आप अपने पैसे होल्ड भी करो तो जल्दी आ जाएगी, क्योंकि वैसे भी थिएटर इतने ज़्यादा भर नहीं रहे मूवी को लेके। बट इस मूवी को अगर आप मेरी रेटिंग पूछोगे तो rating is not more than three I would say, मतलब ढाई से तीन ही दूंगा, तीन दे दूंगा कहीं ना कहीं। बट तीन से ज़्यादा नहीं दे पाऊंगा। मूवी अच्छी है, अबव एवरेज है, देख सकते हो, लेकिन अगर आप सोच के एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए जा रहे हो तो पैसे बचा लो, ओटीटी पे देख लेना, घर पे सबके साथ देख लेना, ज़्यादा बेटर है। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Will see you in another video guys. जय हिंद, मिलता हूँ बहुत जल्दी।